उस संघी के दिल में क्यों ना आए? या संघियों, तुम्हारा खून पानी हो गया है या राष्ट्रभक्ति मर गई है? जिस तिरंगे को उठा करके आप जेएनयू के किसी भी नेता को पीट देते हो, उस तिरंगे को उठा करके आप कोई भी पाप अपना छुपा लेते हो, क्या उस तिरंगे पर बात नहीं करोगे? दोस्तों नमस्कार, मैं Azad Hind Awaaz न्यूज के लिए आपके बीच में एक बार फिर मनोज कुमार शर्मा। जी हां दोस्तों, बात करेंगे अब गुजरात चुनाव के बारे में। गुजरात चुनाव के बारे में बहुत दिनों से बात नहीं की, गुजरात चुनाव के बारे में कोई आंकलन भी नहीं डाला, गुजरात चुनाव के बारे में कोई बात मैंने आपसे नहीं की, क्योंकि इसलिए नहीं की क्योंकि यूट्यूब ने तो इतना बड़ा फंडा कर दिया है। एक तरफ जहां ट्विटर ने ऐलान कर दिया है नीली टिक वाले जो हैं सोलह सौ रुपये महीना देंगे, तो मैं तो बड़ा खुश हूं कि भैया बहुत अच्छी बात है, जो पैसे वाले होंगे वो ब्लू टिक लेंगे और हम जैसे लोग तो जनता का ब्लू टिक लेंगे। चलिए, यूट्यूब पर भी ऐसा ही चल रहा है भाई, भारतीय जनता पार्टी के अंडर में चलता है यूट्यूब भी। अब एलन मस्क जैसा कोई यूट्यूब को भी खरीद लेगा तो वो भी ऐसा कुछ कर देगा। लेकिन यहां पर गुजरात चुनाव के बारे में एक सवाल राहुल गांधी से पूछा जाता है कि गुजरात में आप दिख नहीं रहे या कुछ नहीं दिख रहे हैं। दूसरी तरफ एक सवाल और पूछा जाता है कि आपकी भूमिका क्या होगी हिमाचल में और गुजरात में, तो राहुल गांधी बहुत सीधे से बोल देते हैं कि मेरी भूमिका जो होगी वो मल्लिकार्जुन खड़गे साहब तय करेंगे। जी हाँ, यह है राहुल का दम, यह है राहुल की नम्रता, यह है राहुल का वो आदर अपने कांग्रेस पार्टी प्रेसिडेंट के लिए, चाहे वो मां हो चाहे वो प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे दलित हो। मैंने दलित इसलिए लगा दिया क्योंकि भाजपा में तो मतलब चुने जाते हैं ना, नॉमिनेट हो जाते हैं संघ के द्वारा, और संघ का तो इतना आतंक है कि हर गवर्नमेंट में संघ के मुताबिक ही नियुक्तियां होती हैं और संघ के हिसाब से ही कानून और कैबिनेट के जो हैं कानून पास होते हैं। बोला था पटेल साहब ने, लेकिन हम नहीं समझे, हम हिंदुत्व की धारा में बह गए, हम हिंदुत्व के जगह चल निकले। राहुल गांधी का वो बयान सुन लीजिए जिसमें बड़े कॉन्फिडेंट तरीके से वो ये दावा कर रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल का गुजरात में है क्या। अरविंद केजरीवाल शून्य है और हवा बना रखा है मीडिया ने, मतलब करोड़ों रुपए के विज्ञापन मीडिया को दे दिए गए हैं केजरीवाल की पार्टी के द्वारा, जिसके द्वारा प्रचार करने की कोशिश की जा रही है कि एक हवा खड़ा किया जा रहा है आम आदमी पार्टी के द्वारा गुजरात के चुनाव में कि वो सबसे नंबर वन पार्टी है, जबकि दूसरी तरफ कांग्रेस जो है बूथ बूथ तक छोटी-छोटी नुक्कड़ सभाओं के साथ पहुंच रही है। राहुल गांधी का बयान सुन लीजिए।
गुजरात चुनाव में गुजरात चुनाव में कांग्रेस पार्टी बहुत इफेक्टिवली लड़ रही है और गुजरात चुनाव को कांग्रेस पार्टी गुजरात में जीतेगी। बहुत भारी एंटी इनकम्बेंसी है और जो आम आदमी पार्टी का है पूरा हवा में है, ग्राउंड पे कुछ नहीं है। आप मीडिया का मतलब वहाँ से वो फंडिंग करते हैं, दिल्ली से एडवर्टाइजिंग करते हैं, तो हवा बना रखा है। But Congress party is a solid party in Gujarat. Congress party is going to win the election there.
हाँ जी, नहीं नहीं, सप्लीमेंट्री नहीं, प्लीज।
अब देखते हैं।
राहुल गांधी का ये उनतीस सेकंड का बयान आपने सुन लिया होगा। और आ जाइए उस दास्तान पर जो दास्तान जो है राष्ट्रवादियों के साथ जुड़ी हुई है, उस राष्ट्रवाद के साथ जुड़ी हुई है जो राष्ट्रवाद का सपना और नारा प्रधानमंत्री मोदी और योगी की सरकार लगाती है। आज इस पर बात इसलिए भी करनी पड़ेगी क्योंकि तिरंगों को आग लगाई जा रही है, वो जुर्म नहीं है। क्या सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ संज्ञान लिया जाएगा? क्या उन लोगों के खिलाफ संज्ञान लिया जाएगा जिन लोगों ने झूठे video, फेक न्यूज मोरबी के बारे में चलाई? क्या तिरंगे जलाने पर क्या सुप्रीम कोर्ट संज्ञान लेगा या फिर उस सुप्रीम कोर्ट को भी बोल दिया जाए? क्या बोल दिया जाए? राहुल गांधी ने अपना स्टैंड गुजरात के बारे में कर दिया, लेकिन गोंडा में, उत्तर प्रदेश के अंदर जब यह खबर आती है कि बोरे भर भर के तिरंगे जलाए जाते हैं, तिरंगों की बेइज्जती की जाती है, वीडियो वायरल होता है, तब गुस्सा हर हिंदुस्तानी के दिल में क्यों ना आए? हर गुस्सा उस संघी के दिल में क्यों ना आए? या संघियों तुम्हारा खून पानी हो गया है या राष्ट्रभक्ति मर गई है? जिस तिरंगे को उठा करके आप जेएनयू के किसी भी नेता को पीट देते हो, उस तिरंगे को उठा करके आप कोई भी पाप अपना छुपा लेते हो, क्या उस तिरंगे पर बात नहीं करोगे? यूपी के गोंडा विकास भवन में बोरे भर के तिरंगा जलाया गया है। इस घटना का एक वीडियो भी Social media पर वायरल हो रहा है। ऐसे में जिलाधिकारी का एक बयान सामने आया जिन्होंने इस पर सफाई दी। लखनऊ, यूपी के गोंडा की घटना है, गोंडा जनपद की। तिरंगे को जलाने का एक वीडियो सामने आया। वीडियो में देखा जा, जा रहा है कि तिरंगे को आग लग रही है, वह जल रहा है, जैसे कि हिंदुस्तान की एकता और प्रेम जल रहा है। इस वीडियो को लेकर यह दावा किया जा रहा है कि यह घटना गोंडा विकास भवन की घटना सामने आने के बाद जिलाधिकारी भी बयान के सामने आते हैं और सफाई देते हुए कहते हैं इस प्रक्रिया को शासन द्वारा दी गई गाइडलाइन के तहत ही किया गया है। मानते हैं कि यह वीडियो फेक नहीं है, यह वीडियो असली है। जी, असली वीडियो है। अब खुलासा करेंगे इनके इस बयान का कि गोंडा में जो चला गया प्रिया सिंह का ये ट्वीट आता है, गोंडा में विकास भवन की सफाई के दौरान बोरे भर करके हजारों की संख्या में जलाया गया तिरंगा।
रविवार के कारण भवन की सफाई हो रही थी, सफाई जिसमें इन तिरंगों को जलाया गया है। बताया जा रहा है कि ये तिरंगे इतने भी इतने थे कि इन्हें बोरी भर के लाया गया था, इसमें आग लगा दी गई। जिलाधिकारी इस मामले पर बोलते हुए बोलते हैं कि तिरंगे को गाइडलाइन के अनुसार जलाया गया है। इनके मुताबिक प्रयोग फटे तिरंगे, ऐसे तिरंगे जिनमें चक्र नहीं था, उसे जमा किया गया और छुट्टी के दिन उसे जलाया गया। एक जिलाधिकारी तिरंगे के बारे में इतना झूठ बोल रहा है कि चक्र नहीं था। चलिए, वैसे तो ये कुछ है नहीं ऐसा, लेकिन इसी बयान को कंडेम करता हूं उस डीएम के गोंडा की, जिसमें यह बोल रहा है कि चक्र नहीं था। इस वीडियो में ध्यान से देखिएगा, एक चक्र और भी है, वो अशोक लॉट भी है, वो तिरंगा भी है। उस तिरंगे का चक्र भी देखिएगा और जलाए हुए जा रहे हिंदुस्तान के गौरव को देखिएगा, उस तिरंगे को जलते हुए देखिएगा जिस तिरंगे यात्रा के पीछे भारतीय जनता पार्टी बड़ी-बड़ी रैलियां निकालती हैं। उस तिरंगे को देखिएगा जिस तिरंगे के पीछे छुप करके भारतीय जनता पार्टी के लोग गुंडागर्दी करते हैं। और दूसरी तरफ उस राहुल गांधी को भी देखिएगा जो गुजरात के बारे में भी बोलता है और जलता हुआ तिरंगा देख करके जार जार हो जाती हैं आंखें कि ये संघी आएंगे तो तिरंगा तो एक दिन जलाएंगे ही। और उस डीएम की मां को, डीएम के परिवार को मेरी बद्दुआएं हैं जिसने ये जलाया। वाकई अफसोसजनक है, ऐसा नहीं करना चाहिए था उस डीएम को जिसने ये तिरंगे जलाए। आज इस देश की हालत ये हो गई कि तिरंगे, तिरंगा दिवस मनाया जा रहा है और तिरंगे पड़े हुए हैं और तिरंगा जलाया जा रहा है। लानत है ऐसे देशभक्तों पर। ऐसे डीएम को तुरंत सस्पेंड किया जाना चाहिए। योगी जी, योगी जी सस्पेंड कीजिए गोंडा के डीएम को कि तिरंगा जलाया क्यों। क्या कर सकते हैं योगी जी? हिम्मत है मोदी जी, हिम्मत है? तिरंगे का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों।